Welcome दोस्तों, welcome to the Vibrational Channel. एक क्वेश्चन मेरे पास आया, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था। ये क्वेश्चन था कि लोग प्रेयर क्यों करते हैं, क्या मतलब है प्रेयर करने का? अगर मेरे को कोई चीज़ मैनिफेस्ट करनी है तो मैं खुद मैनिफेस्ट कर सकता हूँ, क्योंकि लॉ ऑफ अट्रैक्शन ये बोलती है कि मैं एक क्रिएटर हूँ। तो पूजा पाठ और नमाज पढ़ने की या मंदिर जाने की ज़रूरत क्या है? तो एक्चुअली देखा जाए तो सारा का सारा जो गेम है वो है एनर्जी का। हमारी बॉडी में हमको एज ह्यूमंस कुछ ही लिमिटेड एनर्जी मिलती है। अब उस एनर्जी को हम ज़्यादातर नेगेटिव थॉट्स में लगाते हैं, नेगेटिव सिचुएशंस को मैनिफेस्ट करने में लगाते हैं। अगर हम उसको थोड़ा सा डायरेक्ट करें और उन चीज़ों पे एनर्जी डालें जहां से हमको वो पॉजिटिव आउटपुट मिले, वो ही पूरा का पूरा गेम है। और दूसरी चीज़ ये है कि जब भी हम कभी हम बोलते हैं कि मैं मंदिर जा रहा हूँ, मैं इसकी पूजा कर रहा हूँ, मैं उस भगवान की पूजा कर रहा हूँ या ऑलमाइटी यूनिवर्स की पूजा कर रहा हूँ, जिसकी भी करनी है आपको कर, कर सकते हो, तो आप एक तरीके से उस पर ज़्यादा ट्रस्ट डाल रहे हो। आप मैनिफेस्टर हो, आप क्रिएटर हो, बट आपकी क्रिएशन कब कहाँ तक लिमिटेड है? जैसे आपका बिलीफ सिस्टम है वहाँ तक लिमिटेड है। तो मतलब ये मंदिर जाना, पूजा पाठ करना, अगरबत्ती जलाना, नमाज पढ़ना, जो भी चीज़ें करते हैं वो हमारे बिलीफ सिस्टम को ओवरराइड करने के लिए है। तो मान लो मैं ये जो कैन है इसको बोलता हूं कि ये कैन मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा लकी है। जब भी कभी मैं इस कैन के साथ वीडियो बनाता हूं या जब भी इस कैन को पकड़ के मैं एक लॉटरी की टिकट खरीदता हूं तो मैं हमेशा जीतता हूं। तो वो एक, एक, एक इंस्ट्रूमेंट बन जाता है मेरी वाइब्रेशन को चेंज करने में। तो उसी तरीके से ये मंदिर जाना या पूजा पाठ करना, अगरबत्ती जलाना काम करते हैं। तो एक और एस्पेक्ट इसमें ये भी है कि जहां हम बोलते हैं कि हमारे एंजल्स या हमारे गार्डियन एंजल्स, मैंने इस पे एक वीडियो डाल रखा है, बट वो भी अगर आप सोचते हो वो रियली एग्जिस्ट करते हैं, आप करते हैं या नहीं करते मैं नहीं कह सकता। मेरा ये पूरा मानना है कि वो करते हैं। और इनफैक्ट हमारी सोसाइटी में भी हमको इस तरीके से रेज किया गया है कि हम सोचते हैं कि ये चीज़ एग्जिस्ट करती है। इनफैक्ट आप ये वीडियो भी यही देख रहे हो क्योंकि आपकी एनर्जी अट्यून है इन चीज़ों के आसपास, तो आप इस चीज़ पे विश्वास करते हो कि वो एंजल्स, वो गार्डियंस एग्जिस्ट करते हैं। तो इसका मतलब ये है कि जब भी कभी मैं उस एंजल को बोलता हूं कि प्लीज़ मेरी लाइफ में ये चीज़ आनी चाहिए, ये चीज़ मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, थैंक यू वेरी मच कि आप मेरे को इस चीज़ को मैनिफेस्ट करने में पूरी मदद कर रहे हो। तो अब क्या कर दिया आपने, अब आपने वो जो प्रेशर है आपके ऊपर इतना ज़रा, वो आपने शिफ्ट कर दिया उस एंजल पे या उस गार्डियन एंजल पे या उस स्पिरिट गाइड पे।
उनको एनर्जी देकर अब आप अपने आप को मैनिफेस्ट कर रहे हो। तो आप ये देख लो, वो एक तरीके से एक मैग्नीफाइंग ग्लास है आपकी एनर्जी को रेज करने के लिए। आपकी वाइब्रेशन ऑटोमेटिकली ऊपर जाएगी। कभी भी आप मंदिर से बाहर निकलते हो, कभी भी आप मस्जिद से बाहर निकलते हो, आप कभी भी आप कोई भजन सुनते हो या कोई भी अच्छी सी बुक उठाते हो, जैसे मेरे सामने अभी ये बुक आ रही है, मैं ये जानता हूँ ये बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है मेरी लाइफ की, एकार्ट टोले। जब भी कभी मैं वो बुक पढ़ पढ़ता हूँ, कोई भी लाइन पढ़ता हूँ, तो एक अजीब सी एक एलिवेटेड फीलिंग महसूस होती है। वही, वही है किंगडम ऑफ हेवन, वही है हमारा पूरा जरिया उस चीज़ को मैनिफेस्ट करने के लिए। बाइबल में एक चीज़ कही जाती है कि जो भी चीज़ आप मैनिफेस्ट करना चाहते हो उसको मैनिफेस्ट करने से पहले, ऑफ कोर्स ये पैराफ्रेजिंग कर रहा हूं मैं, मतलब जो भी कोई चीज़ को आप मैनिफेस्ट करना चाहते हो उसको मैनिफेस्ट करने से पहले आपको वो किंगडम ऑफ हेवन तक पहुंचना ज़रूरी है। लाइन कुछ ऐसी है कि as within so without. अब विद आउट नहीं, विद आउट। जैसे आपका अंदर है वैसे आपका बाहर होगा। जैसे आप अपना माइंड स्टेट रखोगे वैसी चीज़ें आपके पास आएगी। तो वही सेम आइडिया है दोस्तों कि जब भी कभी हम वो किंगडम ऑफ हेवन पे पहुंचते हैं, एक ऐसी एलिवेटेड स्पेस पे पहुंचते हैं, एक ऐसी एलिवेटेड वाइब्रेशन पे पहुंचते हैं जहां पर आप चीज़ों को मैनिफेस्ट कर सकते हो, आपको वो कॉन्फिडेंस आता है, एक हल्का सा धीमा सा कॉन्फिडेंस आता है आपके हार्ट की एनर्जी के थ्रू, तो आप जानते हो कि वो अब चीज़ ज़्यादा दूर नहीं है। पर एक और चीज़ दोस्तों जाननी ज़रूरी है कि हम कोई चीज़ को मैनिफेस्ट नहीं कर रहे। हम ये नहीं सोचते कि ये जो घर है या गाड़ी है या वो एक पर्टिकुलर पर्सन आप चाहते हो वो आपकी लाइफ में आ जाएगा। ऐसा नहीं होता कि वो आपकी लाइफ में आ जाएगा। क्या होता है, आप उस, उस वाइब्रेशन पे आ जाते हो, आप उस वाइब्रेशन पे आ जाते हो जहां पर वो पर्सन ऑलरेडी यहां पर एग्जिस्ट करता है। तो मान लो अगर मुझे एक सर्टेन अमाउंट ऑफ मनी चाहिए, 10 लाख रुपए मानते हैं, 10 लाख रुपए चाहिए मुझे, और मैं बोलता हूं कि मुझे मैनिफेस्ट करने हैं वो 10 लाख रुपए, कैसे भी आता है, जिसी भी कोई सी भी जरिए से आता है, कोई बात नहीं, मुझे वो चाहिए। तो अब वो पैसा मैनिफेस्ट नहीं कर रहे, पैसा को आप खींच के नहीं ला रहे अपनी लाइफ में, आप अपनी वाइब्रेशन को हेवन की तरफ खींच रहे हो, रेज कर रहे हो, ऊपर ले जा रहे हो जहां पर वो चीज ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है। याद रखिए कि आपकी जो वाइब्रेशन है किस तरीके से काम करती है, आपकी वाइब्रेशन एक ट्रेन की पटरी की तरह काम करती है। मतलब जैसे ही आप रियलाइज करते हो कि आप को वो एक चीज चाहिए आपकी लाइफ में, तो आप अपनी पटरी चेंज कर रहे हो। पटरी कैसे चेंज कर रहे हो? ये सोचकर कि वो चीज ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है, वो चीज ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है। कोई भी चीज नहीं पॉसिबल नहीं है, कोई भी चीज पॉसिबल नहीं है। हर एक चीज एग्जिस्ट करती है, हर एक चीज एग्जिस्ट करती है। क्योंकि अगर आप यूनिवर्स की डेफिनेशन को देखो, आ, कई सारे रिलीजन में, कई सारे रिलीजन में यूनिवर्स को कहा जाता है ऑल that is, या गॉड को कहा जाता है all that is. In fact आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे जहां पर बोलते हैं I am that I am. अब ये जो वर्ड है बहुत ही डीपर मीनिंग है इसका। कहने का मतलब सिंपल ये है कि जो चीजें हम, जो हम हैं, वो ये पेड़ है, वो ये कैन है, वो ये मार्कर है, वो ये गॉड भी है। मतलब हर एक चीज में, हर एक चीज में वो गॉड है। तो ऑल that is, अगर हर किधर है वो और हर जगह पॉसिबल है वो होना उसका, तो उसका मतलब ये भी है कि वो जो कंडीशन, वो जो सिचुएशन, वो जो पैसा, वो घर, वो पर्सन जो आपको चाहिए, वो भी एग्जिस्ट करता है कहाँ? उस एलिवेटेड स्पेस पे जहां पर आप अभी नहीं हो, क्योंकि अब आप वांटिंग में हो। तो पूरा का पूरा मैनिफेस्टेशन का डांस ऐसे काम करता है कि आप थोड़ा बहुत वांटिंग में होते हो कि मुझे वो चीज़ चाहिए, मुझे वो चीज़ चाहिए, और उसके बाद आप उसको ड्रॉप कर देते हो, उसको ड्रॉप कर देते हो, बिल्कुल उस आइडिया को निकाल देते हो। और उसके बाद क्या होता है, with the universe's energy you are there, you are automatically there जहां पर आपको होना चाहिए। यूनिवर्स एक ऐसी सिचुएशन क्रिएट करने लग जाएगा जहां पर वो चीज मैनिफेस्ट होगी। आपकी पटरी अब चेंज हो चुकी है, अब आप इस नई पटरी पे आ चुके हो। बट क्या होता है, कई बार वो बट हो जाता है, बट वाली चीजें आती है। कैसे? मैं बोलता हूं कि मुझे मनी चाहिए दो दिन में। अब जब भी कभी हम टाइम फ्रेम डालते हैं चीजों पे, हम उस पर बहुत ज्यादा रेजिस्टेंस डालते हैं। तो मतलब आपकी गाड़ी चल रही है बहुत ही हाई स्पीड से, मतलब वो आपकी ट्रेन चल रही है एक पटरी पे, और अचानक से आप बोलते हो मुझे दो दिन में दस लाख रुपए चाहिए। अब उस ट्रेन को कितनी मेहनत करनी पड़ेगी उसको डायरेक्शन चेंज करने के लिए। उसने अपने लिए बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर दिया। अब उसमें क्या होता है, इसको करने से ट्रेन का सिर्फ क्रैश होता है। बट अगर आप ये बोलते हो कि मुझे ये चाहिए और बोलते हो कि कभी भी आए कोई प्रॉब्लम नहीं है, कैसे भी आए कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट मुझे चाहिए, अच्छा होता अगर मेरी लाइफ में होता। और इनफैक्ट मैं अभी ऐसी लाइफ जी लेता हूं जहां पर मैं इमेजिन करता हूं कि वो चीज ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है। अब क्या होता है, अब उस ट्रेन को इस पटरी में जाना बहुत ही ईजी हो जाता है। बट वो बट वाली चीज कैसे आती है? वो बट वाली चीज ऐसे आती है कि हम इस ट्रैक पे चल रहे हैं अभी, और थोड़े ही दूरी में हम बोलते हैं, एक दिन हो ही जाता है हमारा, हम बोलते हैं कि यार एक दिन बचा है, दस लाख अभी तक नहीं आए।
आधा दिन बचा है, अभी तक दस लाख रुपए नहीं आए। अब क्या होता है उसमें हम अपने लिए और भी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। जितना टाइम हम बोलेंगे हमारे पास नहीं है, हमारे पास नहीं है वाली वाइब्रेशन को हम अट्रैक्ट करते रहेंगे। तो अगर मैं बोलता हूं कि मुझे कोई भी चीज़ चाहिए, मुझे आलीशान घर चाहिए, मुझे एक परफेक्ट हेल्थ चाहिए, और मैं बार बार अपनी बॉडी को आईने के सामने देखकर बोलता हूं कि यार मोटा हो गया हूं, मोटा हो गया हूं, मोटा हो गया हूं, मोटा हो गया हूं, तो उससे क्या होगा, मैं बार बार उसी वाइब्रेशन पर अटका रहूंगा, उस वाइब्रेशन से निकल नहीं पाऊंगा। तो सटल मूवमेंट बहुत ज़रूरी है। सटल मूवमेंट्स मतलब बहुत ही धीमे धीमे गाड़ी को चेंज करना ज़रूरी है। धीमे धीमे गाड़ी को कैसे चेंज किया जाता है, इन चीज़ों को आप लिखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, नहीं तो ये एक एंटरटेनमेंट वीडियो बन जाएगा अगर आप इस पर एग्जीक्यूट नहीं करोगे। दिन में सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट आपको विजुलाइज करना है। और विजुलाइज कैसे करना है कि यार हुआ तो अच्छी बात है, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, ठीक है। आप विजुलाइज करते हो कि आप वो सेंसरी इनपुट फील कर रहे हो। अगर आपको एक घर चाहिए तो आप इमेजिन कर रहे हो आप घर में घुस रहे हो, आपने वो ठंडा नॉब को घुमाया, अंदर अंदर आप घर के अंदर गए, आपने जूते उतारे, फिर ठंडे फर्श पे आप अपने पैरों की फीलिंग सुन रहे हो, फिर उसके बाद आप जाते हो वॉश किचन में और अपने लिए पानी का ग्लास भरते हो, वो पानी के पानी की आवाज़ आती है। फिर उसके बाद आप जाते हो फायर प्लेस के पास बैठते हो, वहाँ पर आप एक और लॉग डालते हो और उस फायर क्रैकलिंग नॉइज़ आती है, उसकी विजुअल इनपुट आता है, उसकी हीट आती है, वो सब चीज़ें आप विजुअलाइज कर रहे हो। तो आपका काम यह है, you have to come back to your senses, come back to your senses, come back to your senses मतलब सेंसेस को यूज करना है। ये come back to your senses का भी बहुत डीप मीनिंग है। हम कई बार बोलते हैं you have to come back to your senses, मतलब you have to be present. Present कैसे होते हैं? अपनी सेंसेस के थ्रू। अभी इस मोमेंट में मैं खड़ा हूँ, मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, मेरा ध्यान यहाँ कैमरा पे है, मैं यहाँ पर सब चीज़ों को देख रहा हूँ। इस मोमेंट पे मैं पास्ट की नहीं सोच रहा, इस मोमेंट पे मैं फ्यूचर की नहीं सोच रहा, सिंपली यहाँ पर हूँ। आवाज़ों को मैं आने दे रहा हूँ, आवाज़ आ रही है मेरे कानों पे, मैं उनको खींच के नहीं ला रहा। चीज़ों को मैं देख रहा हूँ, चीज़ में चीज़ों को मैं खींच के नहीं देख रहा, मैं ऑटोमेटिकली देख रहा हूँ चीज़ों को। वो होता है कमिंग बैक टू सेंसेस। जितना हम प्रेजेंस में रहेंगे उतना ही अच्छी तरह हम विजुलाइज कर पाएंगे। तो वापस जाते हैं हमारे प्रैक्टिकल फॉर्म में। वहाँ पाँच मिनट आपको विजुलाइज करना है अपनी सेंसरी इनपुट को लेकर। दूसरी चीज, रोज रोज एक एक छोटा एक्शन ऐसा लेना है जो आपको उस पटरी पे लेके आए, उस पटरी पे लेकर आए जहां पर आप जाना चाहते हो। तो अगर आपको पैसे वाला बनना है तो रोज एक छोटा सा एक्शन लोगे जहां पर आपको लगेगा कि आप उस स्टेप के करीब जा रहे हो। तो पहला काम शायद आपका यह हो सकता है कि यार जो जिन लोगों को आपने लोन नहीं चुकाया है उनको आज डर का सामना रखते हुए फ़ोन उठा के बोलना कि हाँ I am sorry, मैं आपके पैसे नहीं पे कर पाया हूँ, बट मेरा पूरा का पूरा इंटेंशन ये है कि मेरे को आपको पैसे चुकाने हैं कैसे भी करके। तो वो आपका एक पहला स्टेप हो सकता है। या फिर अगर आपको कॉलेज में एडमिशन चाहिए तो अब आप कॉलेज की रिसर्च करोगे, स्कॉलरशिप प्रोग्राम्स ढूंढोगे, अलग-अलग तरीके से वो आइडियाज़ ढूंढोगे जहां पर आप वो स्टेप ले पाओ। आप शायद कॉलेज जाओगे, लोगों से बात करोगे। ये होता है एक्चुअली एक्शन लेना। वो पाँच मिनट का जो विजुअलाइजेशन है और वो डेली एक्शन है, इसके अलावा आपको और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। इसका इतना ज़्यादा पावरफुल इंपैक्ट पड़ेगा आप पे, आप विश्वास नहीं कर पाओगे। बट इम्पेशेंट नहीं रहना है दोस्तों। मैं भी कई बार इम्पेशेंट हो जाता हूँ, मैं बोलता हूँ कि यार वो चीज़ आई नहीं, वो चीज़ आई नहीं, वो चीज़ नहीं आई नहीं, चलो यार यूट्यूब पे जाते हैं, कोई नई टेक्निक ढूंढते हैं। टेक्निकें जो हैं भैया, 369 technique, water technique, mirror technique, बहुत सारी टेक्निक है, वो सब जाती है वो एक पुरानी वाली चीज़ पे जो जिससे मैंने वीडियो चालू किया था, वो ये है कि आपकी बिलीफ सिस्टम के तौर पे काम करती है। अगर आपको लगता है विस्पर मेथड काम करेगी तो वो शायद काम करेगी, क्योंकि आपका बिलीफ सिस्टम बना हुआ है, वो आपका भगवान है। जैसे मैंने बताया ना, भगवान क्या है, सिंपली वो आपकी सोच है, आपका परसेप्शन है। कोई लोग पत्थरों में भगवान ढूंढते हैं क्योंकि उनका परसेप्शन यह है कि उसमें भगवान है। क्या पत्थर में भगवान है? हाँ बिल्कुल है, क्योंकि हर एक चीज में भगवान है, हर एक चीज में यूनिवर्स है। इनफैक्ट हम भी खुद उस मटेरियल से बने हुए, हमारा सोल भी वही है। तो इस वीडियो को लंबा नहीं करते हुए सिंपली ये चीज़ बताना चाहूँगा कि हर एक टेक्निक काम करती है और हर एक टेक्निक नहीं भी काम करती है, आपकी सोच पर डिपेंड करता है। आप कैसा सोचते हो, आपका बिलीफ सिस्टम क्या है, फंडामेंटल्स जान लो यूनिवर्स के, उसके बाद आपको और ये टेक्निक्स, ये शैम के पीछे जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपका दिल जानता है कि कौन सा सही तरीका है। What is the right way, your heart knows. Thank you.